हेलो एवरीवन, मैं Gayatri how to make by Gayatri में आप सभी का स्वागत करती हूँ और आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी यमी चीज़ से भरा हुआ pizza without yeast without oven. यहाँ तक कि इसमें हमने curd भी यूज़ नहीं करा, यानी दही भी यूज़ नहीं करा है, बिना दही के बनाया है। किस तरीके से बनाया है और फटाफट बन के तैयार हो जाता है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, जिस किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सभी से रिक्वेस्ट है बेल आइकन के साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके और आप लोग मेरी रेसिपीज़ वॉच कर सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं होममेड पिज्जा कैसे बनाना है। यहाँ पर देखिए पिज्जा बनाने के लिए मैंने लिया है टू बाउल मैदा, जिसको मैंने छान के रख लिया है। यहाँ पर मैं सिक्स टीस्पून शुगर पाउडर ले रही हूँ। ये बारीक पीसी हुई शुगर है जो मैंने घर में ही पीस के स्टोर करके रख रखी है। मतलब हाफ़ टी स्पून के आसपास में हमें नमक लेना है, नमक ज़्यादा नहीं लेना है, सिर्फ हाफ़ टी स्पून नमक लिया है। और लेना है वन टीस्पून लेमन जूस। जी हाँ, ये मेन इंग्रेडिएंट है हमारे पिज्जा बेस का। तो यहाँ पर लेमन जूस ले लिया है मैंने वन टीस्पून और इसको लेने के बाद इसमें ऐड करेंगे हम, यहाँ पर मैं ले रही हूँ बेकिंग सोडा हाफ़ टी स्पून से कम, यानी वन फोर टी स्पून ले लीजिएगा। और यहाँ पर लेंगे हम baking powder half teaspoon. Baking powder की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा ली है। इन सभी को लेके इसमें हम one and half cup warm milk, यानी कि थोड़ा सा गर्म दूध लेंगे हम। तो यहाँ पर कुनकुना दूध लिया है मैंने, जिसको पूरा डाल लिया है मैंने। आप चाहो तो थोड़ा थोड़ा डालिएगा। यहाँ पर मुझे पता है क्वांटिटी, इसलिए मैंने डाल लिया है पूरा। ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा सा कम ज़्यादा बाद में कर लेंगे, लेकिन दो कप मैदे में डेढ़ कप दूध से बहुत अच्छे से डो तैयार हो जाता है। अगर नहीं हो रहा है तो आप थोड़ा सा मिल्क और ले लीजिएगा। यहाँ पर देखिए डो अच्छे से परफेक्ट तैयार हो गया है और इसमें मैंने डाला है फोर टीस्पून ऑयल। आप चाहो तो बटर ले सकते हो। इसका डो इसी तरह से थोड़ा चिपचिपा तैयार होता है। तो यहाँ पर देखिए ये डो तैयार हो गया। इसको रेस्ट पे रख देते हैं हम दस से पंद्रह मिनट के लिए, जब तक हम स्टफिंग तैयार कर रहे हैं, जो ऊपर इसको हम गार्निश करेंगे पिज्जा को, वो तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है ऑयल टू टीस्पून, उसमें डाल दूंगी चॉप करे हुए ऑनियन। यहाँ पर एक बड़ा साइज़ का ऑनियन लिया है, थोड़ा मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे कैप्सिकम। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के कैप्सिकम चॉप करके रखे हैं, उनको डाल देती हूँ। तो वेजिटेबल पर ज़्यादा नहीं यूज़ कर रही हूँ, सिर्फ कैप्सिकम और ऑनियन ही यूज़ कर रहे हैं। आप जो पसंद हो वेजिटेबल वो यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैंने टमाटर भी यूज़ नहीं करे हैं आज। तो बस यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिए हैं ताकि जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। इनको थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएंगे ना तभी तक पकाना, क्योंकि हम बना रहे हैं instantpizza और जब हम पेन में पिज्जा बेक करते हैं ना तो उस समय पिज्जे के जो वेजिटेबल हैं वो अच्छे से पकते नहीं हैं। यहाँ पर मैंने देखिए चिली सॉस डाला है टू टीस्पून और वन टीस्पून मैंने सोया सॉस डाला है ताकि पिज्जा का जो वेजिटेबल है ना वो भी टेस्टी स्पाइसी लगे। तो यहाँ पर ये तैयार हो चुका है और हमारा डो देख लेते हैं, मैदे का डो तैयार हुआ कि नहीं हुआ है।
तो इसको पंद्रह मिनट तक रखा है मैंने, जब तक मैंने तैयारी करी है तब तक पंद्रह मिनट हो गए हैं और यहाँ पर डो सॉफ्ट हो चुका है, उतने अच्छे से खमण नहीं आया है। ज़्यादा देर के लिए रखोगे तो अच्छे से खमण आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर मैंने सिर्फ पंद्रह मिनट के लिए रखा है, सॉफ्ट हो चुका है। जब इसको बेक करेंगे ना तब अच्छे से फूल जाएगा ये। तो यहाँ पर मैं तीन बेस बनाऊँगी, तो इसके मैं तीन पार्ट कर लेती हूँ। एक थोड़ा बड़ा बनाऊँगी, दो छोटे बनाऊँगी। तो दो छोटे बनाऊँगी ना, वो मैं डबल पिज्जा डबल चीज़ वाला बनाऊँगी, तो वो बाद में बनाऊँगी, अभी सिर्फ एक बताऊँ मैं आपको। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमने तीन इसके हिस्से कर लिए हैं। तो जो बड़ा वाला हिस्सा है ना वो मैं अभी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से इसको अच्छे से गोल कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसको बेल लेती हूँ। सिर्फ आधा इंच की हमको इसकी मोटाई रखनी है, ना तो ज़्यादा मोटा रखना ना ज़्यादा पतला रखना है। और यहाँ पर मेरे पास ये जो पेन है ना, इसको मैं घी से ग्रीस कर रही हूँ। तो हम बना रहे हैं गैस के ऊपर पेन पिज्जा, तो वही देख लीजिए आप। यहाँ पर इस तरह से बेलन पे उसको उठा के और जो पेन है ना उसमें हम इसको बस इस तरीके से इसको हम रख देंगे और अच्छे से थोड़ा किनौर उठाते हुए इसको हम फैला देंगे, ताकि जो हम स्टफिंग करेंगे ना वो जो इस पर हम गार्निश करेंगे वेजिटेबल्स की चीज़ की, तो वो बाहर नहीं निकले। तो देखिए इस तरीके से मैं इसको रख दी हूँ और यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बना था पिज्जा, बहुत ही अच्छा सॉफ्ट था, ऊपर नीचे से क्रिस्पी। मेरे बच्चों को थोड़ा सा क्रिस्पी क्रिस्पी पसंद आता है, तो ऊपर जो चीज़ है वो तो अच्छे से मेल्ट हो जाता है, लेकिन जो नीचे की लेयर रहती है ना वो अच्छी क्रिस्पी रहती है। यहाँ पर मैं इसको इस तरह से फोक से गोद दी हूँ ताकि ये फूले नहीं, नहीं तो रोटी जैसा फूल जाएगा। इसके ऊपर मैं डालती हूँ चिली सॉस और चारों तरफ इसको मैं फैला देती हूँ। यहाँ पर मैं टमाटर सॉस यूज़ नहीं कर रही हूँ, टमाटर सॉस को मैं बाद में यूज़ करूँगी। कब यूज़ करूँगी आप लोग देखते रहिए। आप चाहो तो टमाटर सॉस और चिली सॉस दोनों को मिला के और फिर डाल सकते हैं। यहाँ देखिए हमारी वेजिटेबल जो थी ना वो तैयार हो चुकी है। तो इसको मैं चारों तरफ फैलाने से पहले इस पर मैं डालूँगी चीज़। तो ये मेरा होममेड चीज़ है और ये बहुत ही अच्छे से स्ट्रेच होता है। तो इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा होममेड चीज़ बना था, बिल्कुल मार्केट जैसा, इसलिए मैंने इसके छोटे छोटे स्लाइस करके इस तरह से पीसेस करके और फैला दी, क्योंकि ये बहुत अच्छे से मेल्ट होगा। और इसके ऊपर अब मैं दूसरा चीज़ डाल रही हूँ, ये भी घर का ही बना हुआ चीज़ है। इसको मैंने अभी पिज्जा बनाने से पहले बनाया था।
तो यहाँ पर देखिए इसको मैं इस इस ये जो चीज़ बनाया ना, ये भी मैंने अपने चैनल रखा किस तरह से आप बना सकते हो। तो इसको मैंने ना बना के फ्रिज में रख दिया, तो ये थोड़ा सख्त हो गया है, इसलिए थोड़ा अच्छे से ग्राइंड हो रहा है। अगर आप ताज़ा बना हुआ चीज़ इस तरह से ग्राइंड करेंगे तो नहीं होगा, इसलिए फ्रिज में रख दीजिएगा बनाकर। और यहाँ पर जो आज मैं चीज़ है ना वो मार्केट का यूज़ नहीं कर रही हूँ, पूरा घर का ही होममेड चीज़ है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को विज़िट करिए, वहाँ पर आपको बहुत सारी रेसिपीज़ मिलेगी देखने को। तो देखिए बहुत सारा मैंने चीज़ डाल दिया है, अब इस पर हम वेजिटेबल्स डाल देंगे फैलाते हुए। तो जितना आप वेजिटेबल पसंद करते खा सकते हैं, या फिर चीज़ के साथ ही आपको पसंद आता है पिज्जा तो आप चीज़ के साथ ही बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने वेजिटेबल फैला दिए हैं इसके ऊपर और फिर से मैं इस पर चीज़ डाल दूँगी। तो ये एक लीटर दूध से बना हुआ चीज़ है जो मैं अभी डाल रही हूँ और बहुत ही अच्छा बनाता, बहुत ही अच्छा स्टेज होता है ये वाला भी। देखिएगा आप, मेल्ट करूँगी तब मैं इसको। तो यहाँ पर मैं इसको रख देती हूँ बेक होने के लिए। तो यहाँ पर मैंने पिज्जा पेन के नीचे एक तवा और रखा है, उसके बाद मैंने पिज्जा वाला पेन रखा है और यहाँ पर हम इसको ढक के पकने देंगे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए। तो चलिए चेक कर लेते हैं इसे, है ना बीस मिनट हो गए हैं पकते हुए और बहुत ही अच्छे से पका है ये। तो आप भी इस तरह से डबल तवे के ऊपर रख के इसको पकाइएगा, मतलब नीचे तवा रखिएगा उसके बाद इसको पकाइए, नहीं तो ये जल जाएगा और अच्छे से सीखेगा भी नहीं। तो यहाँ पर बहुत अच्छे से सीख, ऊपर तक की आप लेयर देख रहे होंगे इसकी, और ये देख रहे हैं आप फूल गया है। आ, पहले जो हमने रखा था उससे बड़ा साइज़ हो गया है, मोटा साइज़ हो गया है। और चीज़ देखिए, चीज़ भी बहुत अच्छे से मेल्ट हुआ है। तो ये देखिए दिख रही है ना स्टेज बिल्कुल मतलब जालियाँ दिख रही है। तो बहुत ही अच्छे से ये होम मेड चीज़ है जो मैंने बनाया। और देखिए टमाटर सॉस मैं अब डाल रही हूँ, इस स्टेज पे डाल रही हूँ क्योंकि मेरे बच्चों को टमाटर इस समय खाना है इस पे डाल के। तो बस चलिए पिज्जा बन के तैयार हो चुका है। गर्म गर्म सर्व करते हैं, गर्म गर्म का टेस्ट अलग रहता है, ठंडा गंदा लगता है, इसलिए आप लोग भी ट्राई करिए और घर में ही बनाइए, बाहर का स्किप करिए। आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। बिना ईस्ट बिना दही के पिज्जा की रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से शेयर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।